दोस्तों ये कहानी हमें शिक्षा देती है कि अकल हो और चतुराई हो तो कहीं न कहीं रास्ता निकल जाता है एक बहुती चतुर बालक था अनात था जब वो बड़ा हुआ उसके दिमाग में एक विचार आया वो शहर गया और उसने एक छोटी सी दुकान किराया पर ले ली थोड़े बहुत पैसे खर्च करके उसने स्याही पेन कागश खरीदे और दुकान पर तक्ति टांग दी उस तक्ति पर लिखा कि यहां अकल बिकाऊ है यहां अकल बिकती है उस दुकान की इर्दिगिल सेठों की बड़ी बड़ी दुकाने थी वे कपड़े गहने सबजियां और बहुत सी चीजों का कारोबार करते थे वो लड़का दिन भर गला फालता रहता अकल तरह तरह की अकल लोग मेरे पास अकल है सही दाम एक दाम सौधा करने वाले लोगों ने सोचा कि यह पागल है उसकी दुकान के आगे तमास बीनों की भीड लग गई सबने उसके खिल्ली उड़ाई और कोई भी उससे खरीदार पर उस लड़के ने धीरेज नहीं खोया एक दिन एक धनी सेट का बेकूफ लड़का उधर से गुजरा उसने ब्राम्भन के लड़के को आवाज लगाते सुना अकल लेलो अकल लेलो तरह तरह की अकल लेलो यहां अकल बित्ती है सेट के बेटे के कुछ पल्ले नहीं कि वो क्या बेच रहा है उसने सोचा यह कोई सब्जी ऐसी चीज है जिसे उठा कर ले जाये जा सकता है उसने उस लड़के से पूछा कि एक सेर अकल का क्या दाम लोगे उस लड़के ने कहा भई मैं अकल को तौल कर नहीं उसकी किस्म के अनुसार बेशता हूँ सेट के बेटे ने एक पैसे का सिक्का निकाला और बुला एक पैसे की जितनी अकल आती हो दे दो उस लड़के ने कागाच का एक पूर्जा लिया और उस पर लिखा कि जब दो आदमी जगण रहे हो तो वहाँ खड़े होकर उने देखना अकलमंदी नहीं है और उस कागाच का टुकड़ा सेट के बेटे को दे दिया और कहा कि वो उसे अपने पगड़ी में बान ले सेट का बेटा घर गया और उस कागाच का टुकड़ा पिता को दिखाते विया कहा कि मैंने एक पैसे में अकल खरिदी है ये देखिए सेठ ने कागज का टुकडा लिया और पढ़ा कि जब दो आदमी जगड रहे हो तो आख खड़े होकर उन्हें देखना अकलमंदी नहीं है सेठ को बहुत गुस्ता आया वो अपने बेटे पर बरस पढ़ा कधा कही का इस बकवास का तो ने एक पैसा दिया अरे ये तो हर कोई जानता है कि जब दो लोग जगड रहे हों तो वहाँ नहीं रहना चाहिए सेठ बाजार गया और उस लड़की के दुकान पर जाकर उसे बहुत भला भुरा कहने लगा उसने कहा बदमास तुने मेरे बेटे को ठगा है वो बेकूप है और तुने उसे ठग लिया सिधे-सिधे मेरा पैसा लोटा दे नहीं तो मैं दरोगा को बिलाता हूँ उस युवक ने कहा अगर आपको मेरा माल नहीं चाहिए तो वापस कर दीजे मेरी सलाह मुझे लटा दीजे और अपना पैसा ले जाएए सेथ ने कागज के टिकुडो को उसकी तरफ फेकते हुए कहा ये लोग तुम्हारा कागज और मेरा पैसा वापस करो उस लड़के ने कहा मुझे पुर्जा नहीं मेरी सलाह वापस चाहिए अगर अपना पैसा वापस चाहिए तो तुम्हें ये लिख कर देना होगा कि तुम्हारा बेटा कभी मेरी सलाह पर नहीं चलेगा और जहां दो लोग लड़ रहे होंगे महाँ जरूर खड़ा रहेगा और लड़ाई को देखेगा आसवास के लोगों ने उस युवक का पक्ष लिया सेठ भी तुरंट लिख कर दे दिया और हस्ताक्षर कर दिया और अपना पैसा वापस ले लिया वो खुस था कि उसने एतनी असानी से अपने बेटे के मुर्खता पुन सौधे को रद्द कर दिया उसी शहर में राजा के दो राणिया थी और दोनों एक दूसरे को फुटी आँक नहीं सुहती थी और तो और उनकी दास्यां भी एक दूसरे को दुश्मन समझती थी वे अपने मालिकों की तरह जगडे का कोई मौका हां से जाने नहीं देती थी एक दिन दोनों राणियों ने अपनी एक एक दास्य को बाजार भेजा दोनों दास्यां एक ही दुकान पर आ गई और दोनों ने कद्दू लेना चाहा उस दुकान पर एक ही कद्दू था और दोनों को कद्दू चाहिया था वे लड़ने लगी, उनकी हाथ और जबान टेट चलने लगे, बिचारा दुकानदार देखता रहे गया, उधर सेट की लड़के ने उन्हें जगड़ते हुए देखा, तो अपने पिता और ब्राम्भन के करार को याद किया, और उन जगड़ा देखने के लिए रुख गया, तुमने अपनी आखों से देखा है, किसने किसको मारा, दूसरी दासिय ने कहा, तुमने मुझे भी देखा कि मुझे कितना मारा गया, और तुम्हें ये बात बतानी होगी, ऐसा कहे कर वे चले गया, दासियों ने अपनी मालकिनों को फूब लगा बुझा कर जगड़े का हा रानियों को भी गुस्ता आया, दोनों रानियों ने सेट के बेटे को बुलवाया, और उसे कहा कि तुम्हें गवाही देनी है, अगर उसने उसका पक्ष नहीं लिया, तो वे उसका सर कटवा देंगी, अब तो सेट के बेटे के होँस उड़ गए, सेट को जब इसका पता च पर इकते हैं। और उन्वेने मुसीबद से छुटकारा पाने के लिए उस युवक के दुकान पर गए। उस युवक ने कहा कि मैं इस मुसीबस से बचाने के सो रुपए लूँगा। सेठ ने पांस सो रुपे दे दिये उशिवक ने कहा कि अब तुम जाओ और जब तुम से पूछें कि क्या हुआ तो तुम पागलों की हरकत करना तुम पागलों का नाटक करना अगले दिन राजा ने सेठ के बेटे को बुलाया राजा और मंत्री ने उससे कई सवाल पुछे पर उसने एक भी जवाब नहीं दिया आये बाये साये बकता रहा एक भी शब्द राजा के पल्ले ने पड़ा जुझला आकर राजा ने उससे बाहर निकलवा दिया सेठ बहुत खुस हुआ कि उसका बेटा बज गया और उसने उस अकलमन युवक की तारिप करने लगा उसके चर्चे सब जगा होने लगे अब सेठ ने विचार किया कि मेरा बेटा तो राजा के सामने पागल होने का ढोंग किया लेकिन राजा तो उसे पागली समझता है और कहीं राजा को पता चल गया कि उसके साथ छल क्या गया तो मेरे बेटे को छोड़ेगा नहीं। वे फिर से भैवित हो करके उस युवक के पास गए। उन्होंने कहा कि भाई इस मुसिवत से भी बचाओ। तो उस युवक ने पास सुर रुपे और लिये और कहा कि जब महराज बहुत खुश हो तो जाकर उन्हें सची बात बता देना। उससे उनका मन बहला होगा और वे तुम्हें माफ कर देंगे। पर ध्यां रखना कि राजा उसमें बहुत खुश हो। सेट के बेटे ने वैसा ही किया। राजा ये बात सुनकर खुब हसा और उसे माफ कर दिया। ये किस्था सुनकर राजा ने उस लड़के से पूछा कि तुम्हें अकल किस ने दी। तब उस लड़के ने बताया कि एक दुकान पर एक युवक बैठता है और वो अकल बेशत जाहूं ऐसी तक्ति लगा कर रखा है। कुछ भी करने से पहले खूब सोच लेना चाहिए। इस सला से राजा इतना खुश हुआ कि उसने उसे अपना सुत्रवाग के बना लिया। उसने इसे अपने तक्ति के नीचे रख दिया। और अपने प्यालों और तस्तरियों में भी ये लाइने खुदवा दी। ताकि वो इसे कभी भूले नहीं। कुछ महिनों के बाद राजा बीमार पड़ गया। मंत्री और रानी ने राजा से छुटकारा पाने के लिए एक साजिश की थी। उन्होंने वैद्य को घूज देकर अपने साथ मिलाया था। और राजा को दवाई के बदले जहर देने के लिए राजी कर लिया। जब दवा राजा के सामने लाई गई। राजा सोने का प्याला होंटू तक ले गया। तभी उसकी नजर उस प्याले पर खुदे शब्दों पर पड़ी कि कुछ भी करने से पहले खूब सोच लेना चाहिए। बिना किसी तरह का शक किये इन शब्दों का मनन करते हुए उसने प्याले को नीचे किया और दवाई को देखने लगा। ये देखकर वैद्द डर गया। उसका अपराधीमन ये सोच कर काप गया कि राजा को दवा में मिले जहर का पता चल गया है। वो राजा के पाउं में घिर पड़ा और छमा की आजना करने लगा। राजा इस्तब्द रह गया पर सिग्र ही समल गया। और पहरेदारों को बुलवा कर वैद्द को कारागार में डलवा दिया। फिर उसने मंत्री और कप्टी रानी को बुलवाया और उन्हें प्याले के जहर को पीने के लिए कहा। दोनों ने राजा के पाउँ पकड़ कर दया की भीक मांगी, राजा ने उन्हें कारागार में डलवा दिया और वैद्य को देश निकाला दे दिया, उन्होंने उस युवक को जो अकल बेच रहा था, उसे बहुत सारा धन और पुरुसकारों से लाद दिया और उसे अपने रा आनिया आपको बहुत अच्छी लगी होगी, लाइक और सबस्क्राइब करिएगा